हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bihar samachar में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को bihari media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में स्कूलों को लेकर सरकार का बड़ा फैसला, जानिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्या कहा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को बिहार के मुख्यमंत्री समेत कई राज्यों के सीएम के साथ कोरोना को लेकर बैठक की। मोदी के साथ बैठक के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बाहर से बिहार आने वाले कई लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। राज्य में स्कूल और कॉलेज को लेकर लोगों में संशय बरकरार है। बच्चों के साथ उनके पेरेंट्स भी पढ़ाई को लेकर काफी चिंतित है। बिहार में स्कूल और कॉलेज को खोलने को लेकर सीएम नीतीश ने एक बड़ा बयान दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बैठक के बाद सीएम नीतीश ने कहा कि विभिन्न राज्यों में पहले की तुलना में कोरोना संक्रमण की रफ्तार काफी तेज बढ़ गई है। बिहार सरकार कोरोना को लेकर सतर्क है। होली के अवसर पर लोग विशेष तौर पर अपने घर जाते हैं, इसीलिए ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है। स्कूल और कॉलेज को लेकर सीएम नीतीश ने कहा कि सरकार कोरोना को लेकर सतर्क है, अभी स्कूल और कॉलेज चलेंगे। यानी कि सीएम ने यह स्पष्ट कर दिया है कि फिलहाल विद्यालय और महाविद्यालयों में बच्चों की पढ़ाई जारी रहेगी। अगली बड़ी खबर, 21 तारीख को फैसला लेंगे सीएम नीतीश, बोले बाहर से आने वाले कई लोग कोरोना पॉजिटिव मिले। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य में कोरोना संक्रमण को लेकर लोगों को सचेत रहने की अपील करते हुए कहा कि फिलहाल प्रदेश में कोरोना फैलने की रफ्तार तेज नहीं है, लेकिन इसके प्रति सरकार पूरी तरह से सजग है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री अब शनिवार यानी 21 मार्च को सूबे के सभी जिले के डीएम के साथ और कोरोना की मौजूदा स्थिति और तैयारियों को लेकर समीक्षा करेंगे। इस क्रम में मुख्यमंत्री सभी जिलों से कोरोना संक्रमण पर विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे, तब जरूरत के मुताबिक कोई नया निर्देश जारी किया जा सकता है। इसके साथ ही भी यह तय किया गया कि जांच को प्रतिदिन सत्तर हजार करना है, अधिक से अधिक जांच आरटीपीसीआर हो, इसको लेकर सारे इंतजाम किए जा रहे हैं। बिहार में कोरोना की नई लहर से अलर्ट, सख्ती फिर शुरू, बिना मास्क निकले तो लगेगा जुर्माना। बिहार की राजधानी पटना में लॉकडाउन के दौरान और लॉकडाउन खुलने के बाद traffic police mask social distancing के उल्लंघन करने वालों के खिलाफ सख्ती से पेश आए थे। लॉकडाउन जब अनलॉक में बदली गई तो जिंदगी धीरे धीरे सामान्य हुई और साथ ही बिना मास्क लगाए चलने वालों के खिलाफ कार्रवाई भी शिथिल पड़ गई। हाल ही में कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ने के पर एक बार फिर से पुलिस ने मास्क को लेकर सख्त रवैया अपना लिया है। पटना में लोग मास्क पहने, इसके लिए प्रशासन लगातार जागरूकता अभियान चला रही है। साथ ही राज्य के सभी जिलों में अब सख्ती से मास्क नहीं पहनने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है और मास्क नहीं पहनने वालों से जुर्माना भी वसूला जा रहा है।
अगली बड़ी खबर, सीट बेल्ट और हेलमेट नहीं लगाने वालों से दो माह में पटना पुलिस ने वसूले दो करोड़ रुपए जुर्माना। जी हां, ट्रैफिक नियमों में लोगों की लापरवाही के कारण जेब से करोड़ों रुपए निकल गए। पटना ट्रैफिक पुलिस ने ट्रैफिक नियमों में लापरवाही बरतने वालों से करोड़ों रुपया जुर्माना वसूल किया है। इस वर्ष 2021 के जनवरी व फरवरी माह में लोगों से दो करोड़ रुपए से अधिक की राशि जुर्माना के रूप में वसूल की गई है। इसमें जनवरी माह में सीट बेल्ट के नियमों पालन नहीं करने के कारण करीब 35 लाख रुपए जुर्माना वसूले गए हैं। वहीं दूसरी ओर हेलमेट नहीं पहनने वालों से अब तक 14 लाख वसूले गए हैं। इसी तरह अभी तक दो करोड़ से ज्यादा जुर्माना वसूला गया है। बिहार दिवस पर छाया कोरोना का साया, 22 मार्च को नहीं होगा कोई सार्वजनिक कार्यक्रम। जी हां, बिहार के स्थापना दिवस पर 22 मार्च को इस बार राज्य के किसी भी स्कूल में बिहार दिवस समारोह का आयोजन नहीं होगा। कोरोना संकट से बचाव को देखते हुए ऐसा एहतियातन किया जाएगा। हालांकि अच्छी बात यह कि ऑनलाइन मोड में यह समारोह राज्य सरकार आयोजित करने जा रही है। बिहार दिवस समारोह के नोडल शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। ज्ञान भवन में शिक्षा विभाग के आला अधिकारी 200 लोगों की सहभागिता के साथ समारोह की शुरुआत करेंगे, जबकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़ेंगे। मुख्यमंत्री आवास से ज्ञान भवन पटना एवं सभी अड़तीस जिलों के जिला समाहरणालय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग तथा वेब कास्टिंग से कनेक्ट होंगे। आपको बता दें कि 22 मार्च को सुबह 11 बजे से करीब डेढ़ घंटे का राजकीय बिहार दिवस समारोह आयोजित किया जाएगा। बिहार की शान मगही पान की अब होगी विदेशों में सप्लाई, चमकेगी किसानों की किस्मत। जी हां, बिहार के कुछ बेहद नामचीन पहचानों में यहां का एक मशहूर मगही पान भी शामिल है। इसे जीआई टैग प्राप्त है। बाजार में उचित मूल्य न मिलने के कारण मगही पान के ज्यादातर किसान समस्या में घिरे हैं, लेकिन अब मगही पान उत्पादक किसानों को औने पौने दाम में पान के पत्ते को बेचने की मजबूरी नहीं होगी। जी हां, मगही पान के पत्ते की सप्लाई विदेशों में भी होगी। पान उत्पादक किसानों को अब ज्यादा मुनाफा होगा। संजय मुख्य सचेतक, दिलीप उप मुख्य सचेतक, देवेश और नवल किशोर बने सत्तारूढ़ दल के उपनेता। जी हां, संजय कुमार सिंह उर्फ संजय गांधी, दिलीप जायसवाल, देवेश चंद्र ठाकुर और नवल किशोर यादव ने बुधवार को विधान परिषद सदस्य पद की शपथ ली। गुरुवार को उन्हें मंत्री और राज्य मंत्री और उप मंत्री का दर्जा मिला। अब इन्हें चेंबर, आवास और पीएस रखने सहित भत्ते की सुविधा मिलेगी। संजय कुमार सिंह को जहां बतौर मुख्य सचेतक मंत्री के समान वेतन भत्ते एवं अन्य सुविधाएं मिलेगी, वहीं दिलीप जायसवाल को राज्य मंत्री का दर्जा मिलेगा। विधान परिषद में सदन के उपनेता के रूप में देवेश चंद्र ठाकुर और नवल किशोर यादव को सरकार के मंत्री के समान वेतन भत्ते एवं अन्य सुविधाएं मिलेगी।
आनंद विहार से पटना गया जोगबनी के लिए चलेगी होली स्पेशल ट्रेनें, कई अन्य स्पेशल ट्रेन भी 30 जून तक। जी हां, होली पर घर आने वाले यात्रियों के लिए एक राहत भरी खबर है। 21 मार्च से होली स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। इन ट्रेनों के सभी कोच आरक्षित श्रेणी के होंगे तथा यात्रियों को कोविड 19 के मानकों का पालन करना होगा। होली पर कोविड से ज्यादा प्रभावित राज्यों से आने वाले यात्रियों को कोविड 19 के लक्षण मिलने पर आइसोलेट भी किया जा सकता है। सभी रेलवे स्टेशन पर कोविड 19 को लेकर विशेष सतर्कता बरती जा रही है। Anand Vihar terminal Patna Holi special train 21, 23, 26 एवं 28 मार्च को आनंद विहार टर्मिनल से दो बजकर पचपन मिनट में खुलेगी। अगले दिन 9 बजे पटना पहुंचेगी। वहीं वापसी में पटना आनंद विहार टर्मिनल 22, 24, 27 एवं 28 मार्च को पटना से 12 बजे खुलकर अगले दिन 5 बजे आनंद विहार टर्मिनल पहुंचेगी। इसमें एसी थ्री के 15 तथा एसी टू के 3 कोच होंगे। इसके अलावा गाड़ी संख्या जीरो चार जीरो चार जीरो नई दिल्ली बरौनी आनंद विहार टर्मिनल गया आनंद विहार टर्मिनल जोगबनी के लिए भी होली स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना से गोरखपुर, लखनऊ, पुरी और कटिहार तक चलने वाले स्पेशल ट्रेनों के संचालन अवधि भी बढ़ा दिया गया है। होली पर यात्रियों की भीड़ को देखते हुए इन ट्रेन का परिचालन 30 जून तक किया जाएगा। राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह को भारत रत्न देने की सिफारिश करेगी नीतीश सरकार। बिहार विधान परिषद से बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री और बिहार केसरी श्री कृष्ण सिंह को भारत रत्न देने की मांग उठी है। श्री बाबू को भारत रत्न देने के लिए नीतीश सरकार की सरकार केंद्र सरकार से सिफारिश करेगी। विधान परिषद में संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी ने सरकार से जवाब में सदन में यह बड़ी घोषणा की है। विधान परिषद में ध्यानाकर्षण के दौरान भारतीय जनता पार्टी के सच्चिदानंद राय के सवाल के जवाब में मंत्री ने यह जानकारी दी है। बड़ी खबर, जमीन के हर प्लॉट का होगा आधार नंबर, भू नक्शा ऐप पर मिलेगी सारी जानकारी। जी हां, अब बिहार के जमीन के हर प्लॉट का अपना आधार नंबर होगा। आधार नंबर के समान unique land parcel identification number से किसी भी जमीन की जानकारी चंद मिनटों में निकाली जा सकती है। इसकी शुरुआत शेखपुरा के एक राजस्व गांव से कर दी गई है। केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए ऐप भू नक्शा पर जल्द ही इसे देखा जा सकता है। इस योजना को लागू करने वाला बिहार सातवां राज्य होगा। यहाँ हर प्लॉट को एक यूनिक नंबर दिया जाएगा और इसकी सारी जानकारी भू नक्शा ऐप पर होगा। पंचायत चुनाव में पार्टी का झंडा और नाम इस्तेमाल किए तो कार्रवाई, आयोग की गाइडलाइन से बीजेपी और आरजेडी को झटका। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव कब होंगे इस पर अब तक की स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है। पंचायत चुनाव की घोषणा लगातार ईवीएम के मामले को लेकर आगे बढ़ रही है, लेकिन पंचायत चुनाव में राजनीतिक दल के नाम या उसके झंडे और सिंबल के इस्तेमाल को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने महत्वपूर्ण गाइडलाइन जारी की है। राज्य निर्वाचन आयोग ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि बिहार में पंचायत चुनाव दलीय आधार पर नहीं हो रहा है। अगर ऐसे में कोई उम्मीदवार राजनीतिक दल के नाम या दल के झंडे की आड़ में चुनाव प्रचार करता पाया गया तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। सरकार की फजीहत के बाद मंत्री रामसूरत राय के भाई को गिरफ्तार करने की तैयारी, पुलिस ने वारंट के लिए कोर्ट में दी अर्जी। शराब बरामदगी मामले में विपक्ष के निशाने पर आए राज्य के भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री रामसूरत राय के भाई हसन लाल राय की गिरफ्तारी की कवायद तेज हो गई है। मुजफ्फरपुर पुलिस ने मंत्री रामसूरत राय के भाई हसन लाल राय समेत 10 आरोपितों की गिरफ्तारी वारंट के लिए कोर्ट में अर्जी दाखिल कर दी है। मुजफ्फरपुर के एसपी जयंत कांत ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा कि हंसलाल 10 आरोपी को गिरफ्तारी वारंट के लिए पुलिस की तरफ से एक विशेष उत्पाद कोर्ट में अर्जी दाखिल की गई है। इस मामले को लेकर लगातार नीतीश सरकार की फजीहत तो हो रही थी, लेकिन नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार मंत्री के भाई को बचाने का आरोप भी लगा रहे थे। बड़ी खबर, एमएलसी नहीं बनाए जाने पर छलका पूर्व डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे का दर्द, बोले जल्द लेंगे बड़ा फैसला। राज्यपाल कोटे से मनोनयन किए गए 12 एमएलसी में भी जगह नहीं मिलने पर बिहार के पूर्व डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे का दर्द बाहर आया है। मीडिया से बात करते हुए बिहार के पूर्व डीजीपी ने कहा कि अभी वह सभी मसले को देख रहे हैं और जल्द ही कोई बड़ा निर्णय लेंगे। बता दें कि अपने कार्यकाल के छह महीने पहले ही वीआरएस लेकर गुप्तेश्वर पांडे जदयू में शामिल हो गए थे, जिसके बाद ये उम्मीद जताई जा रही थी कि पार्टी उन्हें विधानसभा में टिकट देगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जिसके बाद यह उम्मीद जताई जा रही थी कि पार्टी उन्हें एमएलसी बना सकती है, लेकिन इस बार भी पार्टी ने उन्हें जगह नहीं दी, जिसके बाद अब पूर्व डीजीपी का दर्द छलका है। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत राशि बढ़ाने की उठी मांग, सरकार ने खड़े किए हाथ। जी हां, बिहार विधानसभा में कल भाजपा नेता राघवेंद्र प्रताप सिंह ने ध्यानाकर्षण में वृद्ध विधवा एवं दिव्यांग को दिए जाने वाले पेंशन राशि का मुद्दा उठाया। भाजपा नेता ने कहा कि वृद्ध विधवा एवं दिव्यांग को चार सौ रुपये सहायता राशि दी जाती है, जो कि बहुत कम है। वृद्ध विधवा एवं दिव्यांग अपने परिवार में परित्यक्त हो जाते हैं और आय का कोई स्रोत नहीं रहने के कारण दोयम दर्जे के नागरिक हो जाते हैं। दिव्यांग के लिए दिल्ली में पच्चीस सौ रुपये, हरियाणा में तीन हजार रुपये, गोवा में तीन हजार रुपये सहायता राशि दी जा रही है। इसी तरह से अन्य राज्यों में भी तीन श्रेणी असहायों की सहायता करने के लिए राज्य सरकार उदार है। बिहार में मात्र चार सौ रुपये ही दिए जा रहे हैं। अतः सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत देय वृद्धावस्था पेंशन, विधवा पेंशन एवं दिव्यांग सहायता राशि को चार सौ रुपये से बढ़ाकर हरियाणा के अनुरूप तीन हजार रुपये किए जाने हेतु तो हम सदन के माध्यम से सरकार का ध्यान आकृष्ट करते हैं। इसके जवाब में मंत्री समाज कल्याण विभाग मदन सहनी ने कहा कि राज्य सरकार पंचानवे लाख लोगों को सहायता राशि देती है। पेंशन या दूसरे सहायता राशि अन्य प्रदेश की तुलना में बिहार सरकार नहीं दे सकती है। और अंत की बड़ी खबर, Rajendra institute of medical sciences Ranchi ने संस्थान में फैकल्टी और स्टाफ नर्स के पदों के लिए चार सौ उनतीस रिक्तियों को भरने की घोषणा की है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसमें प्रोफेसर पद को भरने की अंतिम तिथि 27 मार्च रखी गई है और स्टाफ नर्स ग्रेड ए को भरने की अंतिम तिथि 30 अप्रैल 2021 तक रखी गई है। इच्छुक उम्मीदवार रिम्स रांची डॉट ओ आर जी पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में परिवहन विभाग के मंत्री कौन है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।